Hello guys, this is your YouTube channel market mover. देखिए, आज कुछ स्पेशल मैं वीडियो यहाँ पे बना रहा हूँ जो कि दो स्टॉक को कंपेयर करूँगा। दोनों ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के रिगार्डिंग है। अभी देखिए, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री मंदी पे है तो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से बहुत सारे क्वेरीज हैं कि कौन से स्टॉक पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। मैं दो स्टॉक, दोनों दिग्गज स्टॉक है, अशोक लेलैंड और मारुति सुजुकी। दोनों को कंपेयर करके मैं आपको बताऊंगा कि दोनों स्टॉक में किस हिसाब से आ, हम लोग कंपेयर करेंगे और सही चीज़ को निकालने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले, सबसे पहले आज का दिन है इंडिपेंडेंस डे, तो मैं सभी दर्शकों को, सभी व्यूअर्स को अपने चैनल के तरफ से, अपने पूरे टीम के तरफ से हैप्पी इंडिपेंडेंस डे को बधाई देते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करूंगा। ठीक है, देखिए अशोक लेलैंड के बारे में आपको पता होगा, अशोक लेलैंड एक बहुत बड़ी कंपनी है जो कि wide range of commercial vehicle, साथ ही manufacturing of engines, industrials, marine applications, forging and casting, बहुत सारी चीज़ें करती है। ASHOK LEYLAND Hinduja group company थी, धीरे धीरे इसका नामाकरण चेंज होता गया है। बहुत पुरानी कंपनी है, जवाहरलाल नेहरू के टाइम इन्होंने इस पे आ, मतलब आ, उस टाइम से ये कंपनी है। Ashok Motors was set up in what Madras में, और उसके बाद धीरे धीरे करके इनकी सारी चीज़ें धीरे धीरे करके मैन्युफैक्चरिंग जो यूनिट है बढ़ती गई। आज के डेट में इनके पास बहुत सारे वेराइटीज़ हैं, बसेस हैं, और उसके बाद इनके पास ट्रक्स हैं, इंजन्स हैं और डिफेंस एंड स्पेशल व्हीकल्स बनाती हैं। बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत बड़ी। बट हमें उससे क्या लेना देना, हमें तो मतलब है कि स्टॉक मार्केट पे पैसा हमें कहाँ पे बनेगा। कंपनी तो बहुत बड़ी है और इसने पैसा लोगों को पिछले बहुत सालों से बना के नहीं दिया। जी हाँ, कंपनी चौदह रुपये से ट्रेड करते हुए एक सौ साठ रुपये तक पहुंची थी और अभी ये स्टॉक साठ रुपये पे ट्रेड कर रहा है। ऑटोमोटिव कोच एंड कंपोनेंट्स हैं, लंका अशोक लेलैंड है, हिंदुजा फाउंड्रीज हैं, अशोक लेलैंड प्रोजेक्ट सर्विसेज हैं। तो बहुत सारी इन्होंने अचीवमेंट्स भी हासिल की है। मैं अभी रिसेंट की जो भी चीज़ें हैं उसके बारे में बात करूंगा। तो रिसेंटली 2017 में Ashok Leyland forms strategic alliance for the Sun Mobility in July, और अशोक लेलैंड को तीन हज़ार तीन हज़ार बसों का ऑर्डर मिला था 2017 में। ये इनका अभी हाल फिलहाल का ये स्टेटमेंट है। लेकिन भैया हमें तो काम है कि इस स्टॉक पे पैसे कैसे बनेंगे और कौन सा स्टॉक अच्छा है। तो सबसे पहले फंडामेंटल्स देखिए, अट्ठारह हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है।
प्रमोटर्स की इक्यावन परसेंट की होल्डिंग्स है, जिसमें से दस परसेंट शेयर्स गिरवी हैं, जो कि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। कंपनी का डेट जो है 2.88, आप सोच के देखिए कंपनी में डेट कितना, और इस डेट की वजह से बैलेंस शीट हमेशा बुरा रहता है। देखिए मार्च क्वार्टर और जून क्वार्टर को कंपेयर करके मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये डेट रहने से क्या होता। देखिए जून क्वार्टर में कंपनी ने 5000 करोड़ की सेल्स की थी, जो कि धीरे-धीरे करके घट रहा। और जून क्वार्टर का तो बात ही नहीं करना है, क्योंकि जून क्वार्टर में सभी कंपनीज़ का ऑटोमोबाइल सभी कंपनीज़ का बहुत बुरा बुरा बुरी परिस्थिति है। कंपनी का अगर नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो 18 करोड़ पे आ गई, जो 400 करोड़ की प्रॉफिट करती थी वो धीरे-धीरे करके डिक्रीज़ करते करते पिछले 3-4 क्वार्टर से कंपनी मात्र 27-28 करोड़ और 18 करोड़ और अगले इस बार तो 409 करोड़ की लॉस की है। सबसे बड़ी वजह तो सबसे बड़ी वजह देखिए इनका इंटरेस्ट धीरे-धीरे करके बढ़ता जा रहा। ये किसी भी कंपनी के लिए बहुत ही बड़ी, बहुत ही बड़ी मतलब प्रॉब्लम की बात है। इस चीज़ को समझिएगा, बहुत बड़ी ग्रुप की कंपनी है, इसलिए मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आपने इस पे माल उठा रखा तो बुरा किया, डेफिनेटली आपने अच्छा ही किया होगा, लेकिन कंपनी अच्छी नहीं कर रही है। ये देखिए इनका डेट का स्ट्रक्चर कितना बढ़ चुका है। वहीं पे मैं आपको अभी मारुति सुजुकी के बारे में बहुत डिटेल्स में बताऊंगा, आप वीडियो पे बने रहिएगा। देखिए मारुति सुजुकी बहुत बड़ी कंपनी है पैसेंजर व्हीकल्स पे, और ये manufacturing, purchase, sales of motor vehicles, component, spare parts, बहुत सारी चीज़ें हैं। उनका अदर्स इनकम बहुत ज़्यादा है और साथ ही में ये कंपनी अभी बहुत नीचे मिल रही है। दस हज़ार का हाई है स्टॉक का, छः हज़ार पाँच सौ रुपये पे मिल रहा है स्टॉक। फंडामेंटल्स बहुत बेहतरीन है, दो लाख करोड़ की मार्केट कैप है। प्रमोटर्स की सिर्फ और सिर्फ fifty six percent, fifty six percent की हिस्सेदारी है, कोई गिरवी नहीं है और डेट फ्री कंपनी है। इस बुरे परिस्थिति में भी कंपनी ने अपने आप को, अपने आप को क्या करके रखा, डेट फ्री करके रखा, ठीक है। तो ऑटोमोबाइल पे मंदी है, अगर कोई ये चाहता है कि इस सेक्टर पे कुछ इन्वेस्टमेंट कर लिया जाए कि आने वाले टाइम में हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा, तो मुझे मारुति सुजुकी बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि इन पे, इनके पास डेट बिल्कुल भी नहीं है। कंपनी इंटरेस्ट क्या पे करती है, एकदम ना के बराबर है। अट्ठारह करोड़ की इन्होंने, कंपनी ने क्या किया है पिछले क्वार्टर पे, सॉरी जून क्वार्टर पे सिर्फ इंटरेस्ट पे किया, और कंपनी का प्रॉफिट देखिए, कंपनी का प्रॉफिट सिर्फ और सिर्फ माइनस दो सौ सड़सठ करोड़ की, दो हज़ार ढाई हज़ार करोड़ की प्रॉफिट जनरेट कर रही थी, तेरह सौ चौदह सौ करोड़ की। क्योंकि एक चीज़ आप समझ के देखिए कि ये जो कंपनी है ये कौन सी गाड़ी बनाती है, तो ये जो कंपनी है ये हमारे पैसेंजर व्हीकल्स और बसेस वगैरह नहीं बनाती, इसीलिए इनका सेल्स बहुत ज़्यादा है। इनके पास है ब्रांड है, इनके पास गाड़ियों की लाइन है, Maruti Alto 800, Omni, Gypsy, Zen Estilo, WagonR, Versa, A Star, Ritz, S X four, Dzire, Grand Vitara, Ertiga, Celerio, इतने सारे ब्रांड्स हैं। आप सोच के देखिए, देखिए डिफेंस का व्हीकल तो आम पब्लिक खरीदेगा नहीं, ठीक है। इनके पास जो ब्रांड है, बहुत सारे ब्रांड, जैसे कि मैंने आपको बताया डिज़ायर, अर्टिगा, रिट्ज, ओमनी बहुत अच्छी सेल्स है। जिप्सी एक डिफेंस की व्हीकल है, पुलिस वगैरह जो यूज करती है, वैगन are, वर्सा, सबसे ज़्यादा डिज़ायर और ग्रैंड विटारा, अर्टिगा, सेलेरियो, ये सभी बाइक्स, ये सभी फोर व्हीलर्स की सेलिंग है। और कंपनी है डेट फ्री। तो आने वाले टाइम में अगर आप ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री पे अपना पैसा लगाना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से मारुति सुजुकी फिट बैठता है in comparison to Ashok Leyland. Ashok Leyland बुरी कंपनी नहीं है, बट जहाँ पे पैसा बनेगा वहीं तो हम पैसा लगाएंगे। कंपनी से हमें क्या है, कंपनी हमारी फैमिली मेम्बर्स नहीं, हमारा पैसा हमारा फैमिली मेम्बर्स है। हमारे पैसे बनेंगे, हम लोग उसी को सेलेक्ट करेंगे। और आप समझ के देखिए, ये आम पब्लिक बसेस नहीं खरीद सकती है, आम पब्लिक कॉमर्शियल व्हीकल नहीं खरीद सकती है जो अशोक लेलैंड अशोक लेलैंड बनाती है। लेकिन आम पब्लिक ग्रैंड विटारा, मैं बहुत बड़े ब्रांड का नाम ले रहा हूँ, और स्विफ्ट डिज़ायर एक बहुत ही बेहतरीन गाड़ी जो कि अच्छी खासी सेल्स है इंडिया में। ओमनी जो कि आप समझ सकते हैं कि ओमनी आप देखिएगा बहुत ज़्यादा मात्रा में है मार्केट पे, वैगन are बहुत कम है, लेकिन सभी गाड़ियाँ थोड़ी थोड़ी करके बिकती है। और मार्केट पे 50 परसेंट शेयर है मारुति सुजुकी का। शेयर का मतलब हर 100 गाड़ी में 50 गाड़ी मारुति की होती है, ऐसा डेटा बताता है, मैं अपना अनुमान नहीं लगा रहा हूँ, ठीक है। इस चीज़ को समझते हुए अशोक लेलैंड के कंपैरिजन में मारुति सुजुकी बहुत अच्छी है और बहुत अच्छी कंपनी, महंगा है, महंगा साढ़े छः हज़ार रुपये का, बट आप ऐसे नहीं देखिए कि साढ़े छः हज़ार रुपये की कंपनी में क्या करूँगा, एक शेयर लूँगा, नहीं। और अशोक लेलैंड के कितने शेयर्स होंगे, हंड्रेड शेयर्स होंगे, ऐसा नहीं सोचना। आपको सोचना है कि हमें इन्वेस्टमेंट कितना करना, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, ये होता है इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया। और उस पर आपने कितना परसेंट का प्रॉफिट कमाया, दस परसेंट, बारह परसेंट, पाँच परसेंट एक सालों में, जो भी परसेंटेज कमाई वो आपका कैपिटल शो करेगा कि आपने इन्वेस्टमेंट कितना किया। आपके शेयर्स की क्वांटिटी से, आपके शेयर्स की क्वांटिटी डिपेंडेंट नहीं करेगी। इस चीज़ को समझते हुए आप एक डिसीजन लीजिए। और मारुति सुजुकी मेरे हिसाब से बहुत फिट है in comparison to Ashok Leyland. और अगर किसी के साथ कंपेयर करने में आपको दिक्कत हो रही है तो हमें कमेंट सेक्शन पे कमेंट कीजिए, मैं आपको बता दूंगा कि कौन सी कंपनी कितनी अच्छी है, क्या है इनका बैलेंस शीट, क्या है इनका फंडामेंटल्स। तो इस हिसाब से मैं आपको वीडियो बना के प्रोवाइड करवा दूंगा। कमेंट सेक्शन पे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह लीजिएगा, ये मेरी रिक्वेस्ट होगी। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.